व्हाट्सएप बीटा में अगर आपके पास बीटा है तो नया गूगल Play Store आप पुराने और आउटडेटेड जो ऐप्स है। ऑलराइट, चालू करते हैं आज की भी Technews दोस्तों। बहुत सारी जबरदस्त खबरें लाए हूं हर रोज की जैसी, बट आज की जरा स्पेशल न्यूज है, ध्यान से देखिए, एंड तक देखिए, आपको पता चल जाएगा क्यों स्पेशल है। वैसे गूगल मैप्स नए नए फीचर्स ला रहा है जो हमें बहुत ही हेल्पफुल होते हैं एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचने के लिए। एक तो दोस्तों अगर इंटर स्टेट या फिर इंटर सिटी ट्रैवल कर रहे हो आप, तो अब गूगल मैप्स आपको टोल प्राइस इंफॉर्मेशन भी दिखाने वाला है। इसका मतलब इधर से अगर मैं दिल्ली जा रहा हूं तो मुझे एग्जैक्टली पता चलेगा कि कितने टोल्स हैं और उसकी कॉस्ट क्या होने वाली है। I think that's a very big addition, specially हमारे जैसे लोग जो ट्रैवल रोड से बहुत ज़्यादा करते हैं। वैसे ऑल्टरनेट रूट्स भी दिखाएगा गूगल मैप्स आपको कि भाई जहां पे टोल नहीं है, सो नॉन टोल रूट्स भी दिखाने वाला है। और हाँ, और एक चीज़ दोस्तों, आपके वॉच के ऊपर अब ये इंफॉर्मेशन भी डायरेक्टली आ सकती है। अगर एंड्रॉइड वॉच आप डाल रहे हो then Google maps को आपको इंस्टॉल करना है, उधर भी वो दिखाएगा सब। वैसे दोस्तों ऐप्स के बारे में आपको एक चीज़ बता दूं जो बाहर आई है, गूगल Play Store अब पुराने और आउटडेटेड जो ऐप्स है, क्योंकि बहुत सारे जो ऐप्स होते हैं, समझिए 8-10 साल पहले जब पहले गूगल स्टोर आया था तब उन्होंने रखे हुए होंगे उधर, और उसके बाद में अपडेट वगैरह नहीं हुए होंगे, वो अब आप इंस्टॉल नहीं कर पाओगे। At least it will be very very difficult for you to install. इसकी वजह से एक चीज़ होगी, जो प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी जो है वो डेफिनेटली बढ़ जाएगी। आप गलत ऐप्स, पुराने ऐप्स डाउनलोड नहीं कर पाओगे। So I think it is a good move. लेकिन अगर ऐसा कोई ऐप है जो इंपॉर्टेंट है, जो पुराना है, जो अपडेटेड नहीं है और वो आपको इंस्टॉल करना है, it is going to get very very tough for you. वैसे दोस्तों अगर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। बहुत सारे लोग दोस्तों, कुछ डेढ़ दो लाख तीन लाख लोग देखते हैं हमारी Technews, लेकिन सब्सक्राइब बहुत ही कम करते हैं, बहुत ही कम। क्यों अच्छी नहीं लगती है तो बताइए क्यों, और अगर अच्छी लगती है सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और हाँ लाइक करना मत भूलिए। बात करते हैं आज की वीडियो की। Realme GT2 Pro, Realme का सबसे प्रीमियम, सबसे powerful and probably one of the priciest phone है। जरूर जाके देखिएगा, अनबॉक्सिंग कर दी है। वैसे दोस्तों GT2 Pro के बारे में आज का पोल है, हमने पूछा था कि आपको प्राइस कैसी लगी। Thumbs up 26%, thumbs down 74%। वैसे दोस्तों व्हाट्सएप के अंदर, व्हाट्सएप बीटा में अगर आपके पास बीटा है तो नया अपडेट आ गया और, और एक बहुत इंटरेस्टिंग फीचर आ गया है, मैसेज रिएक्शंस। या जैसे फेसबुक में वगैरह आप रिएक्ट कर सकते हो with emoji to a particular message, वैसे ही कुछ आप कर सकते हो। जी हाँ, कुछ छः अलग अलग रिएक्शंस आप दे सकते हो by pressing plus, plus sign जो होता है आपके कीबोर्ड के ऊपर, वो प्रेस कीजिए and you can actually react to a particular message. बहुत दिनों से डेवलपमेंट पे था एंड uh, बहुत दिनों से हम भी बात कर रहे थे। वैसे अपकमिंग फीचर जो है व्हाट्सएप की, उसका एक वीडियो किया हुआ है, जरूर जाके देखिएगा। सब जो भी फीचर्स आने वाले हैं या अभी नए नए फीचर्स हैं, सबके बारे में आपको बताया हुआ है। वैसे नॉर्मल व्हाट्सएप के ऊपर बहुत जल्दी आ रहे हैं ये फीचर। वैसे दोस्तों अब एक इंटरेस्टिंग खबर आई है सैमसंग की तरफ से, वो खुद की एक कस्टम चिपसेट बनाने वाले स्पेसिफिकली फॉर गैलेक्सी स्मार्टफोन। जी हाँ, जैसे आईफोन के लिए आईफोन या फिर मैक्स के लिए मैक मैकबुक वगैरह है, उनके लिए M one, M two, M, M one max, M one pro, ultra, ये सब जो चिपसेट्स हैं एप्पल ने बनाए हुए उनके ओन डिवाइसेस के लिए, वैसे ही कुछ सैमसंग करने वाला है उनके गैलेक्सी डिवाइसेस के लिए। अब आप कहोगे कि भाई एक्सिनॉस चिपसेट तो है, लेकिन एक्सिनॉस सिर्फ गैलेक्सी डिवाइसेस के लिए नहीं है, बाकी के फ़ोन्स के ऊपर भी वो आती है। इनफैक्ट जो सैमसंग के फ़ोन्स नहीं है, ऐसे भी कुछ फ़ोन्स के ऊपर आपको एक्सिनॉस की चिपसेट मिलती है। और वैसे भी एक्सिनॉस का नाम इतना कुछ खास नहीं है, तो I think they need to change that, इसीलिए एक्सिनॉस चिपसेट नहीं इस्तेमाल करने वाले। वन प्लस ने उनका Y1S Pro ये टीवी लॉन्च कर दिया है। यस, 43 इंचेस का है, 4K display के साथ आता है, 24 वॉट स्पीकर्स है, एंड्रॉइड 10 आता है इसके अंदर, और प्राइस जो आई है twenty nine triple nine, thirty thousand, और इंट्रोडक्टरी ऑफर के साथ कुछ आपको ढाई हज़ार रुपये कम मिलने वाला है। तो and it it's looking very good. वैसे इसका video unboxing, first impressions, review video बहुत जल्दी आ रहा है अगले एक दो दिनों में, इसीलिए सब्सक्राइब कीजिए if you are interested. अब दोस्तों सिर्फ सैमसंग ही नहीं, ओप्पो भी खुद के मोबाइल प्रोसेसर्स लेके आ रहा है, लेकिन इमीडिएटली इन 2022 नहीं लेके आने वाला है, वो 2024 में आने वाला है। इनफैक्ट ये जो ओप्पो की चिपसेट होगी वो लग तो रहा है कि फ्लैगशिप लेवल की होगी, क्योंकि 4 एन एम फैब्रिकेशन प्रोसेस पे होगी एंड टी एस एम सी इसे फैब्रिकेट करने वाला है। So very nice, very nice. देखते हैं, देखते हैं जब आ जाएगा तो देखेंगे एक्चुअल में कितनी पावरफुल, कितनी अच्छी है ओप्पो की खुद की चिपसेट। और दोस्तों रियलमी ने उनका realme 9 सीरीज का छठा फोन realme 9 4G India में लॉन्च कर दिया है। अब दोस्तों 4G जो है ना, ये जो चिपसेट है ना दोस्तों, Qualcomm Snapdragon 680 है, ट्राइड एंड टेस्टेड है, 90 हर्ट्ज एमोलेड स्क्रीन आती है, 108 मेगापिक्सल का कैमरा है, 5000 मिली एम्पियर की battery, 33 watt charging, you know बहुत सारी चीजें, मतलब 5G नहीं है लेकिन बाकी सब चीजें इस प्राइस रेंज में मुझे लगता है अच्छी, क्योंकि इसकी प्राइस जो आई हुई है for six one twenty eight variant seventeen triple nine and eighteen triple nine eight one twenty eight. In fact मैं तो कहता था कि 5G और 4G अलग अलग क्यों किया, सिर्फ डायमेंसिटी 810 जो उनके 5G phone है realme 9 5G, उसका चिपसेट निकाल के इसमें डाल देते, एक हज़ार रुपये ज़्यादा चार्ज कर देते, it would have been better मेरे हिसाब से। वैसे दोस्तों realme 9 4G, अ, अ, जिस लॉन्च इवेंट में लॉन्च हुआ उसी के अंदर रियलमी ने अनाउंस कर दिया उनका smart TV stick, realme book prime and Buds Air 3। जी हाँ, ये तीनों भी लॉन्च हो गए। अगर स्मार्ट टीवी स्टिक के बारे में बात करूँ, टू ट्रिपल नाइन का आया हुआ है, एक जीबी रैम है, फुल एच डी, अ, देता है ये, गूगल टीवी you आई है इसके अंदर। अगर realme Book Prime जो लैपटॉप है उसके बारे में बात करूँ तो sixteen G B RAM and five one two G B S S D storage के साथ आता है, core I five eleven generation का प्रोसेसर है जो 65,000 में आया हुआ है। अगर realme Buds Air 3 के बारे में बात करूं तो इन, इसमें टेन एम एम के ड्राइवर्स हैं एंड फोर्टी टू डी बी का, अ, ए एन सी है, एक्टिव नॉइस कैंसिलेशन है, जो इस प्राइस रेंज में थ्री ट्रिपल नाइन में चार हज़ार इसकी प्राइस आई हुई है। It is one of the best and thirty hours का बैकअप भी है, प्लेबैक टाइम जो है, uh, वो भी थर्टी आवर्स का है। सो ओवरऑल गुड। अगर मैं इन तीनों के बारे में बात करूं तो मुझे सबसे अच्छा Buds Air 3 लगा। वैसे दोस्तों realme 9 के बारे में बता दिया मैंने, बट realme 9 Pro Plus का Free Fire Edition भी आ रहा है बहुत ही जल्दी। यस, ये बेसिकली, अ, फरवरी में अनाउंस हुआ था उन्होंने एंड Free Fire Edition है तो थोड़े जो लुक वगैरह होगा वो थोड़ा गेमिंग की तरह होने वाला है। पीछे का जो रेयर पैनल है वो रीडिजाइंड है, Free Fire की ब्रांडिंग वगैरह आने वाली है, कुछ एक्सेंट्स वगैरह। तो essentially it is a limited Free Fire edition of Realme 9 Pro Plus। चलिए दोस्तों, आज की हमारी Trakin Tech News episode 1319 होती है खत्म इधर ही। अगर अच्छी लगी लाइक जरूर कीजिएगा, सब्सक्राइब नहीं हो कर दीजिएगा, शेयरिंग करना आपके हाथ में, रिमाइंड करना मेरे हाथ में। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, अगले वीडियो तक keep tracking and stay safe.